मूदी कदम ऐसा उठाना के इज़त बाकी रहे नहीं समझे तो ये वीडियो देख लो गंडा सिंग बॉर्डर पर भारती फॉजी सेल्यूट मारते हुए गिर पड़ा अब भी देखिए अब पर भारसै कर देखिए अब आओमी सेल्सल्सल्सल्सल्साइ लिस अब NORा सिंगार सिंग्तार कर दो अब भार्याइ हर हर दो आगे पड़ते हैं किराची पुलीस का एक और कारनामा सामने आ गया है एहलकार ने दस्ती बम का नमबर मिटाने के लिए वेल्डर की खिदमात हासल की ग्रैंडर चलने पर दस्ती बम फट गया वेल्डर शदीद जखमी हो गया जिसे हास्पिटल मुंतकिल किया गया कराची पुलीस का एक और कारनामा एहल कार ने दस्ती बम का नमबर मिटाने के लिए वेल्डर के खिदमात हासल करनी चाहीं ग्रैंडर चनले पर दस्ती बम फट गया और वेल्डर शदीद जख्मी हो गया स्याने कहते हैं नकल के लिए भी अकल चाहिए मरियम नवास का ट्वीट कहती है पर्ची का ताना देने वाले ना अपना हालब पढ़ सका था ना लिखी पर्ची पढ़ सकता है पर्ची से पढ़े तो तमाशा पर्ची के बगएर बोले तो भी तमाशा बनता है कुद्रत भी किस किस तरह बदलते चमकाती है साओधी अरब, UAE, कतर, उर्दन, फलस्तीन समय तमाम खलीज ममालक में कल पहला रोजा होगा अमरीका, आस्ट्रेलिया, सिंगापूर, मलाइशिया, इंडोनेशिया, घाना और नाजेरिया में भी पीर को पहला रोजा होगा मस्जद अलहराम और मस्जद नबवी में नमाज तरावी का खुसुस एहतमाम किया गया है दूसरी तरफ, दुनिया भर में माहें रमजान की तैयारियां अरूश पर हैं इस तरहा साओध यरब, यूएई, कतर, अर्दन, फलस्तीन समय तमाम खलीज बालिक में कल पहला रोजा होगा अबरते हुए आपको बताएंगे पाकिस्तान में तायुनात कैनेजिन, हाई कमिशनर वेंडी गलेमोर ने मसल्मानों को रमजान अबनोपारी कियामत पर मुबारिक बात दी है अपने ट्वीट में वेंडी गलेमोर ने कैनेडा की एक वीडियो भी शेहर की जिसमें मुख्तले मजाहिब के बच्चे नाते रसूल मकबूल सलल्लाह अलेह वाले वसल्म पढ़ रहे हैं मजीद खबरों में आपको बताएंगे जौपान में हजारों दिलकश फूलों से सजा फ्लावर गार्डन तवज़ों का मरकज बन गया है जामनी सफैद और गुलावी रंग के लाखों फूलों से सजा ये गार्डन दुनिया भर में मन्फरित पहचान का हामल है जहां रहदारियों और गैलरियों की च्छतें महकते खुबसूरत फूलों से ढखकी हुई है जो ना सिर्फ यहां आने वालों को साया फराहम करती है बलकि उनकी खुश्बूत से फजा मौतर दिखाई देती है बरिके बन खुशावदीत कहेंगे इसलाम अबाब में साबक सदर आसिफ ली जर्दारी से अवामी नैशनल पार्टी खैबर पक्तुनका के सदर और अस्वन यारवली के साहबजादे एमल अस्वन यारवली ने वक्त के हमरा मुलाकात की मुलाकात में मुलकी और खैबर पक्तुनका की सियासी सूरत इहाल पर तबादलाए ख्याल किया गया साबक सदर आसिफ ली जर्दारी का कहना था कि सिलेक्टेड वजिर आजम के पास अवामी मुश्किलात के खात्मे का कोई प्रिग्राम ही नहीं है हकुमत की गलत वालिसीज की वज़ा से मौशी बहरान सुनामी बन जाएगा मुलाकात में आसवा हुदूर अजमी सेद नियर बुखारी आमिर फिदा पराच्छा डॉक्टर कयूम सुम्रू हमायो खान भी मौजूद है सावी कुजीर आजम मिया नवास्टरिफ ने लाहुर में दाता दर्बार पर हाजरी दी और फाते खानी की मैनिजर दाता दर्बार शेख जमील ने उनके इस्तक्बाल किया उनने वी आई पी रास्ते की बजाए आम शेहरियों के साथ जाकर मजार शरीफ पर हाजरी दी मिया नवास्टरिफ ने अपनी सहत के साथ साथ मुल्की सिलामती के लिए भी खुसूसी दूआ की मनाजर भी आपके सामने मौजूद है वजीर आजम इमरान खान के पाकिस्तान के दो लख्त होने की जिमदारी हमारी थी वो कौमें खत्म हो जाती है जिनका नजरिया खत्म हो जाता है पाकिस्तान का नजरिया पीछे चला गया तो मश्रिकी पाकिस्तान अलहदा हुआ भुटो के बाद पाकिस्तान में कोई बड़ा लीडर नहीं आया कोई कौम जो जिसका नजरिया जब खतम होता है वो कौम भी खतम हो जाती है जब हमारे से इस पाकिस्तान अलादा हुआ तो वो इसलिए था कि पाकिस्तान का जब नजरिया पीछे चला गया जो एक अजीम नजरिये पर ये मुल्क बना था और हम जब हमारा मुल्क तूटा ये नहीं हम कहते हिंदुस्तान ने तो तोड़ दिया हाँ हिंदुस्तान ने तो कोशिश करनी थी जब हमने मौका दिया उन्होंने फाइदा उठाया गलती हमारी थी हमने इनसाफ नहीं दिया अपने लोगों को अब अपने सतर सालों में देख लें कितने लीडर आए हैं जो आता है अवाम का जल्फगार अली भुटो के बाद सारे अवाम के खैरखवा बन जाते हैं और जब जब जाते हैं तो लंडन में और सारी दुनिया में उनकी प्रॉपटीज होते हैं कभी रोहुनियत तो कभी रोहुनियात वजिराजम इमरान खान एक बार फिर अठक गए लफ्स रोहानियत की अदाईगी बार बार गलत करते रहे आईए आपको दिखाते हैं आगे पड़ेंगे आपको बताएंगे गिल्गित बलतिस्तान के नौजवान का महंगाई के खलाफ अनोका इतजाज वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गई मैंने वजराजम बनने से पहले ये कहा था कि पाकिस्तान किसी से बीग नहीं मांगेगा मैंने मज़ाग किया था मैंने ये भी बताए था कि बाहर के दुन्या से लोग पाकिस्तान में नौकरियां करने हैंगे मैंने ये भी मज़ाग किया था मजब को मजब समझना चाहिए और जो बात मैं सिरस करता हूँ उसको सिरस लेना चाहिए उसके बाद मैंने बात की थी तब दीली की तो तब दीले आप देख रहा है असर तुमर को अटाया किसे और को मिनस्टी दिया इसी तरह यह तब देली जारी रहीगी और मस्तखबिल में आप मेसे किसी को भी चाइज मिसकते हैं पाकस्तान की वजाषड के उड़ेका पाकिस्तानिक इसलिए बढ़ाया ताकि हमारी चीज की गदिर हो पहले पाकस्तानियों को कदिर मेही थी अब हर चीज महिंगा होता जा रहा है पाकिस्तानियों को इस चीज की गदिर है कि यह महिंगी चीज है तो कम इस्तिमाल करेंगे अगर चीज नहीं होगी तो आपके डिमांड कम होगा अब कि सेवीं ज्याद होगा इस तरह हमारा मुलक अमरीकों साग जाएगा बजली का लोटषीटिंग इसलिये क्या जा रहा है तैकि आधके आवाम को थोड़ा सुकून हो अगर बजली रहेगी आप लोग काम करते रहेंगे अब इसलिए हमने बजली का लोटषीटिंग यहाँ ताकि आवाम वुका पिस हो जाएं तकि जहनी तोर पर पाकिस्तानी तेहर रहें जहनी तोर पर सुकून हासिल करें और इस तरह लोड चीडिंग इंचलाम जारी रखेंगे और इसका दोर्यान या थोड़ा इससे जादर करेंगे तकि आप एक निया पाकिस्तान देख सके कुछ दीगर खबरें शामल करेंगे अब आपके पताएं कि भारती फोर्सिस की लोसी सेक्टर पर बिलाच्टियाल फारिंग से खातून समय दो शहरी शहीद हो गए शहीद होने वालों में 45 साला नस्रीन बीबी और 12 साला मुहमद जाहिद शाहिद शामल है हैस्पियान के मताविख भारती फोर्सिस की तरफ से लोसी के ततापानी और कोट कुटीरा सेक्टर पर सीस फारिंग के खलावजी की गई भारती फारिंग से सोनिया बीबी शदीद जखमी हो गई पाक फार्च की भरपूर जवाबी कारवाई पर भारती बंदू के खामोश हो गए भारती फोर्सिस की लोसी सेक्टर पर बिलाश्ते आलफ तारिंग से खातुन समयत दो शहरी शहीद हो गए शहीदों नेवालों में 45 साला नसरीन बीबी और 12 साला मुहमद जाहिद भी शामिल पीटियम के हवाले से आर्मी चीफ के बयान और डी जी आईस पियार के सवालाग पर तफसरा करते हुए पीबल्स पार्टी के रहनमा खुर्शित शाका कहना है कि अच्छी बात है आदमी चीफ ने पीटियम के मामलाप पर खुद बात की आदमी चीफ ने जो कहा इसे इसी तरहां देखना चाहिए खुशीचा का कहना है कि पीटियम में चंद लोग ऐसे हैं जिन पर बात हो सकती है कि वो क्या है मौश्रा सिस्टम या कोई अदारा सवाल उठाता है तो उठाएं सवाल होंगे तो जवाब भी आएंगे आज मुझाकरात हो सकते हैं ऐसा ना हो कल ये मुम्किन ही ना रहे कि वो क्या है क्या चाहते है मेरी बात ये है कि खुदारा किसी मौश्रे को किसी सिस्टम को किसी भी आदारे में या कोई सवाल होता है तो सवाल होने दे